नमश्कर दोस्तों अब बताने का कोशिश करूँगा जो भी आपके हाथ पर positivity होगी जो भी आपके हाथ पर negativity होगी इन साड़े विशे पर बात करके आपको दिखाएंगे तो जब मैंने ये हाथ देखा तो रेखाओं का माया जाल है इस हाथ पर लेकिन बिलीव में ये हाथ देखा पर दस्त है रेखाओं की माया जाल जरूर है हाथ देखाएंगे बट रेखाएं जिस भी प्रकार से है उस बात को आप भूल जाईए लेकिन जिस प्रकार की स्थितियां है इस हाथ पर बनी हुई जिस प्रकार की ताकतवर स्थितियां इस हाथ पर बनी हुई है ये बिलकुल कौमन नहीं है ये बिलकुल समाने नहीं है ये विक्ति को बहुत धनवान बनाता है ये विक्ति को बहुत धनलाव कराता है इस केस में विक्ति के जीवन में बहुत अधिक धन आता है इस बात में को कोई संद्य नहीं है तो एक-एक करके चीजों को समझते हैं एक-एक करके चीजों को बताने का एवं समझाने का कोशिश करते हैं तो आईए पॉजिटिविटी से चीजों को हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले अगर आप सकारात्मक्ताओं पर विचार करेंगे तो सकारात् देखोगे तो लाइफ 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 विक्ति के जीवन में बिलकुल प्रगतियों को बताता है। इस केस में विक्ति के जीवन में प्रगती, धनलाव, ग्रोथ, वसफलता। ये इनको देखने को वश्य मिलती है। इस बात में कोई संदे नहीं है। तो पहले चीज तो यह होगी। अगर मैं दूसी तरह बात कर ल शांदार जांदार रूप में मौझूद है गर आप आगे देखोगे तो यहाँ पर यहाँ पर एक और बुद्धरेखा मुझे असपश्ट दिख रही है मतलब ये विक्ती बिलकुल वैपार कर सकते है ये विक्ती बिलकुल वैपारिक डिस्टी कोन से दनलाव को प्राप्त कर सकते है इस केस में विक्ती वैपार से करोडो कमा सकते है तो वैपारिक डिस्टी कोन से दनलाव के योग है वैपारिक डिस्टी कोन से प्रिगती के योग है वेपारिक दिस्टि कौन से ग्रोध के योग है वेपारिक दिस्टि कौन से सफलता के योग बने हुए है फिर आप यहाँ पर देख लो तो ये एक चमतकारी रूप में नजर आ रही है बुद्रेका एक और अस्पस्टता के साथ है मतब बुद्रेका एक सदिक के हाथ पर बुद्रेका में बिलकुल भी किसी भी प्रिकायर से कोई कमी नहीं है तो अगर आपके हाथ पर बुद्रेका बहतर स्थिती में हो तो फिर तो कोई चिंता वाली बाती नहीं है फिर तो कोई परशानी वाली वाली तनाव वाली बाती नहीं है बुद्रेका जितनी जादा ऑथेंटिक हो जितनी जादा अच्छी हो वो आपके जीवन में उतना सफलता उतनी बड़ी ग्रोध उतनी बड़ी धनलाव किस्थती को समझाती एवं बताती अब आगे देखोगे तो यहाँ पर यहाँ पर भी बुद्ध पे खड़ी रेखा है दिमाग बहुत तेज होता है अब सूरी पर जो चमतकार हुआ है यहाँ पर एक ट्रेंगल यहाँ प व्यक्ति को बहुत जादा सफलता दिलाती है यह भी व्यक्ति को बहुत जादा प्रगति कराती है यह भी व्यक्ति को बहुत जादा धनलाव कराता इस केस में व्यक्ति के जीवन में धनलाव प्रगति व ग्रोध व सफलता यह इनको देखने को जरूर मिलती है यह व्यक्ति सफलता, ग्रोथ वा प्रगती ज़रूर हासिल करते हैं अपने जीवन में सफल ज़रूर होते हैं अपने जीवन में ग्रोथ ज़रूर प्राप्त करते हैं अपने जीवन में सफलता ज़रूर प्राप्त करते हैं अब मैं आपको आगे दिखा देता हूँ आगे समझा देता जो कि बिल्कुल समझने वाली हैं जो जिसको बिल्कुल देखना और समझना चाहिए विक्तियों को तो आप यहाँ पर देखोगे तो थोड़ा अस्पस्टता से clarity से समझने का कोशिश करिए जानने का कोशिश करिए तो यहाँ पर confirm एक ब्रश्पती पर triangles है यहाँ पर एक और triangle मतलब दो-दो triangles मौझूद है यहाँ पर एक और triangle सिर्फ केवल एक ही triangle अगर किसी विक्ति के ब्रश्पती पर मौझूद होती है तो यहीं विक्ति को बहुत growth करा देता है लेकिन आपके हाद पर तो एक सधिक triangle है तो यह तो तो होती ही है, सफलता को तो आप प्राप्त करते ही है, दललाव को तो आप प्राप्त करते ही है, no doubt, यह होगी पहली चीज, अब अगर हम दूसरी तरफ बात कर ले, तो यहाँ पर भी आप देखोगे, तो continuously, continuously बाग्य रेका बनी हुए, और तक्रीबन 35 वर्स के बाद एक मंगल ड्रेका बहुत शांदार अस्पस्ट है, तो मंगल ड्रेका भी एकदम अस्पस्टता के साथ बनी हुई है, मंगल ड्रेका भी एकदम जातक के जीवन में प्रगतियों को दिखा रही है, धनलाव को दिखा रही है, वेक्ति के जीवन में प्रगति होती है, संदर्म में वेक्ति ग्रोध को प्राप्त करते हैं, संदर में नहीं संदे ये एकदम clarity के साथ मैं देख पा रहा हूँ ये हम clarity के साथ मैं समझ पा रहा हूँ और इसके बाद आप पर उपकारी रेखा भी देख लो कितनी शांदार चलो, positivity हाथ पर बहुत जाद अच्छी है लेकिन इसाथ पर negativity भी है नेगटिव चीज़ को भी समझना important है उसके लिए भी उपाय करना बहुत ज़रूरी है तो आप negativity देखेगा तो थोड़ा tensions की line है ये थोड़ा समस्या का रेखा है, थोड़ा दिक्कत का रेखा है ये tension समस्या वा दिक्कत का रेखा इस case में माना जाएगा बिल्कुल इस case में आपको tension हो सकता है इस case में आपको दिक्कतों का सामना करना पर सकता है इस case में आपको परशानियों का सामना करना पर सकता है तनाव का सामना करना पर सकता इस बात में भी कोई संदेह नहीं है तो ये होगी पहले चीज़ दूसी तरफ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक डंब्रू जैसी आकरती का मौजूद्गी है मतलब मादेव की कृपा बनी रहती है तकरीबन आपके तक आदे एज के बाद है यह मान के चलो आप कि ये अगर आपका होगा तो 35 वर्स के बाद होगा मतलब इश्वरी ये कृपा आपकी बनी रहेगी इश्वरी ये ग्रोथ आपका बना रहेगा धनलाव को आप प्राप्त करते रहेंगे सफलता को आप प्राप्त करते रहेंगे प्रिगति को आप प्राप्त करते रहेंगे ग्रोथ को आप प्राप्त करते रहेंगे चुकि आपके हाथ पर इस प्रिकायर के स्थिया मौझूद है जो विक्ति को ग्रोथ कराता ही कराता है सफल बनाता ही बनाता है प्रिगति देता ही देता है धनलाव कराता ही कराता है नी संदे चलो ये तो आपने देख लिया समझ लिया, अब आगे हम बात कर लेते हैं आगे चीजों को तोड़ा गहराई पुरवक समझ लेते हैं यहीं कुछ negativity थी इसका उपाय करना है, पर mood swings के problems है, यह destructive रेखाएं होती है mood swings की रेखाएं होती है तोड़ा आपको परशान करती है तोड़ा आपको हतास, निराश करती है तो यहाँ पर यह थोड़ी से problematic चीज़े होती है, थोड़ी से परशानी बड़ी चीज़े होती है तो इसका भी आपको बिल्कुल रेमेडी करना है बाद बाद कि अभी जीवन ड्रेखा से आगे के लाइफ को हम कवर कर लेते हैं चीजों को समझा देते हैं तो यह आपकी complete life line है यह आपकी जीवन ड्रेखा है मंगल ड्रेखा है बचाव कराती है लाइफ लाइफ लिए जोटी निया टेंशन लेने क्या वशीक्ता नहीं है वंगल ड्रेखा तो यह भी मान लआ तो निरंतर्था के साथ ग्रोध है 30 साल के बाद ग्रोध भी दिख रहा है मुझे लेकिन हाथ तो रह रहु रेखा है इस case में विक्ति को तुरी गबराहट होती है, तुरी परशानी होती है, गबराहट के योग इस संदर्म में जरूर देखने को मिलते हैं, गबराहट के योग इस case में विक्ति को जरूर सामना करना पड़ता है, गबराहट होती है इस संदर्म में, यवा करती है जबी भी support चाह आप छी आपे इच्छे है अच्छी दा रामान में का शेटन फिंगर लंब से बाख पड़ी तो रॉपकें यह और में दिक्कद तो नहीं है पर उपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं, उस ट्राइंगल्स थे, जो नेगेटिविटी दूर करें, बड़ रेखाओं कमाया जाल जादा है हाथ पर, तो बिलकुल आपको इसका उपाय करना है, ये भागी रेखा बड़ी अच्छी है, ये थोड़ा सा डिस्ट्रै अच्छी है, सूरी रेखा अच्छी है, वैसे करियर वाईज अच्छा रहेगा, फिश्ट्राइन भी है, मतस्य को इंडिकेट कर रहा है, दो-दो मतस्य का चिन्न है, बड़ पर खड़ी रेखा रिमार्ग तेज है, तोड़े बहुत टेंसंस के लाइन है, ये बड़ रेखा का सामना नहीं करना पड़ता, धनवान बनता है, दनला आपको प्राप्त करते हैं, तो ये था इनके तलिका पूर्णता विस्क्रिशन, अगर आपको अमारा ये वीडियो पसंद है, लाइक कर दे, कमेंट करें से सिस्क्काइब करें, अगर आप व्यक्ति का दूर्प सास्त अगर रिखा के, सही जानकरी प्राप करना चाहते हैं, हमारा वोट्स अगर डिस्क्रिशन मिल जाएगा, लेकर आप संपर्क कर सकते हैं, धन्याओं